Hi guys so welcome back to another video I hope आप सब लोग मस्त और टकाटक होंगे। सो गाइस आज है डेट फोर्टीन अप्रैल और आज संडे है तो मार्केट बंद है। कल मैं इसका अपडेट दूँगा। बट गाइस आज ना थोड़ा बात करेंगे कि जो भी कमेंट्स वगैरह है उस पर थोड़ा मैं इसके ऊपर आज दे दूँगा ताकि लाइक you know थोड़ा कुछ जितना हो सके मैं कमेंट इसमें कवर करता हूँ। बाकी जो लोग चैनल पे न्यू आए हैं गाइज मैं डेली बेस पे अपना stocks का portfolio का अपडेट देता हूँ। Three thousand eight hundred and eighty four rupees invest कर चुका हूँ। तो लॉन्ग टर्म पे मेरा फ़र्स्ट टारगेट है कि एक एक लाख रुपीज़ में इन्वेस्ट कर दूँ। stocks फ़िलहाल मैं अभी रिवील नहीं करूँगा, आने वाले टाइम पे एक टाइम पे करूँगा डेफिनेटली। और बाकी देखेंगे गाइस तो अभी ए, एक दिन पुराना ही है ये, अभी जस्ट लेटेस्ट किया है। और मैं म्यूचुअल फंड portfolio रिलेटेड भी वीडियो बनाता हूँ गाइस। तो जो भी पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मेरा दूसरा वीडियो भी मेरा देख लीजिए चैनल पे। मैं म्यूचुअल फंड portfolio का भी अपडेट देता हूँ डेली बेस पे। तो उसमें मैंने एट एट लैक्स के ऊपर इन्वेस्ट किया है, तो आप वो भी चाहे तो देख सकते हो एवरी डे बेस पे। बाकी गाइज इसका मैं कल आपको एक अपडेट आएगा तो जैसे वैसे ही दूँगा। सो, इनका कमेंट है, सर मैं एक एग्रेसिव इन्वेस्टर हूँ और मेरा गोल भी लॉन्ग टर्म है, लेकिन सबने इतना डरा डराया है कि खाली स्मॉल कैप में डालो, पूरा पैसा स्मॉल कैप में मत डालो करके। अब तो पूरा पैसा स्मॉल कैप में ही डा आप तो पूरा पैसा स्मॉल कैप में ही डाले हुए हैं, आपको कोई डराता नहीं है क्या? नहीं, आपको कोई डराता नहीं है जी सजेशन सर। आ, भाई अंकित देखो एक बात बोलता हूँ मैं, वैसे तो लोग जो सजेशन दे रहे हैं वो कोई ख़राब सजेशन नहीं है। आइडियली देखने जाए तो टेक्निकली तो सही सजेशन है कि सारा स्मॉल कैप में मत डालो, लेकिन देखो मेरा गोल मेरा विजन बहुत अलग है और मैं एक अलग टाइप का इन्वेस्टर हूँ। आप बोल तो रहे हो कि आप भी एग्रेसिव इन्वेस्टर हो, बट लॉन्ग टर्म पे क्या होता है, इसमें बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी होती है। अभी आप लास्ट मंथ देखोगे तो मार्च में ऑलमोस्ट मेरा portfolio का फिफ्टी परसेंट जो रिटर्न था पूरा लॉस हो गया था। तो स्मॉल कैप में ये सारे like you know mutual fund में स्मॉल कैप के इसमें बहुत सारा प्रिपेयर होना पड़ता है। तो वो अगर आप वो सब चीज़ के लिए रेडी हो और लॉन्ग टर्म पंद्रह साल बीस साल होल्ड कर सकते हो जब तक आपका फर्स्ट गोल अचीव नहीं होता। एक बार अचीव हो जाएगा गोल तो फिर आप चाहे तो डाइवर्सिफाई भी कर सकते हो। और uh, मेरा चूँकि मेरा मैं ये तो सोचता हूँ, बाकी मैं कोई recommendation नहीं कि मैं कोई recommendation नहीं दे रहा हूँ आपको, जस्ट एक मेरा पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा हूँ। बाकी क्या करना है क्या नहीं करना वो तो डिसीजन आपको खुद से लेना अपने responsibility पे। बट uh, वैसे देखने जाओगे तो टेक्निकली सब सही बोल रहे हैं, बट अगेन मैंने कैसा कहा आपको, मेरा विजन अगर मैं अपने लेवल पे अपना सोचूं तो मेरा प्लान और मेरा विजन अलग है, ठीक है। तो मैं उस हिसाब से मैं अपना किसी का इतना बिना लाइक you know सोचे समझे जब तक मेरा वो गोल अचीव नहीं होगा तब तक मैं होल्ड कर सकता हूँ चीज़ों को, और जो भी वोलेटिलिटी आती है वो मैं झेल सकता हूँ। और फिर उसके बाद मैं देखूँगा एक बार मेरा टारगेट अचीव हो गया तो फिर क्या करना है, ठीक है। तो वैसे अगर कंक्लूजन में आपको शॉर्ट में बताऊँ तो वो लोग भी सही है अपनी जगह पे, बाकी ये आपको डिसाइड करना है कि आपको लॉन्ग टर्म तक आप इतना होल्ड कर सकते हो क्या, नहीं कर सकते हो तो फिर डाइवर्सिफाई कर दो अभी से, ज़्यादा बेटर रहेगा। बट क्योंकि क्या है, एग्रेसिव इन्वेस्टर बोलना बहुत ईजी है, बट जब मार्केट गिरता है तो वो उसको होल्ड करना और रुकना बहुत है। इसीलिए देखो मैं stocks का भी डाल रहा हूँ गाइस डेली, इसीलिए मैं stocks का क्यों डाल रहा हूँ, इसीलिए भी डाल रहा हूँ कि मैं भी डाल रहा हूँ, मुझे भी एक देखना है कि stocks को अगर हम अच्छे तरीके से रिसर्च करके कुछ अच्छे अच्छे stocks पकड़ ले तो लॉन्ग टर्म पे क्या वो भी अच्छे रिटर्न देते हैं as compare to mutual fund. और ये मैं खुद करके आप लोग को भी दिखा रहा हूँ। तो जो लोग ने इन्वेस्टमेंट नहीं किया stocks में, बट uh, uh, वो देखना चाहते हैं, वो लोग देखना चाहते हैं कि uh, stocks में किस तरीके का होता है, रिटर्न वगैरह आता है कि नहीं आता है, तो वो भी चैनल को फॉलो कर सकते हैं उसमें। इसलिए मैं छोटा अमाउंट डाल रहा हूँ, पहले मैं रिस्क नहीं लेना चाहता ज़्यादा, छोटा छोटा अमाउंट डालूंगा। जब मुझे जैसे जैसे कॉन्फिडेंस मेरा बढ़ते जाएगा मैं तभी ही एक साथ डालूंगा, because अभी आप देखोगे तो मैं थोड़ा थोड़ा डाल रहा हूँ, फिर थोड़ा टाइम रुकूंगा, थोड़ा थोड़ा डालूंगा और फिर लॉन्ग टर्म पे देखूंगा कैसा इन्वेस्टमेंट का रिटर्न आ रहा है। क्योंकि stocks काफ़ी रिस्की होता है as compare to mutual fund, but अगर अच्छे stocks पिक कर लिए हैं और अच्छा आपने लाइक you know investment कर चुका है तो फिर लॉन्ग टर्म पे उसमें भी चांसेस होता है अच्छा रिटर्न आने का, बट अगेन रिस्क फैक्टर ज़्यादा होता है। का कमेंट है कितने टाइम में हुआ 17.32% प्रॉफिट। अभी तो फिलहाल वापस कम हो गया है, 16 पॉइंट समथिंग हो गया है अभी, बट ये अभी नाइन मंथ्स हो चुका है मुझे इन्वेस्टमेंट करके, तो ओवरऑल इतना टाइम हो गया है ब्रदर। इनका क्वेश्चन है क्वांट स्मॉल कैप ऐड कर सकते हैं क्या अभी? आ, अगर आपके portfolio में ऑलरेडी दो तीन क्वांट स्मॉल कैप है तो फिर करो तो भी सही है, नहीं करो तो भी सही है। अगर आपने दो तीन स्मॉल कैप अच्छे ऑलरेडी ऐड करके रखे हैं तो नीड वैसे कोई है नहीं, बट यार देखो स्मॉल कैप आज के डेट में अच्छा तो रिटर्न दे रहा है, तो नो डाउट अच्छा रिटर्न दे रहा है और अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो अब देखो ये पर्सनल चॉइस है, आप क्या करना चाहते हो। बाकी मैं अगर आ, मैं मेरे प्रोफाइल में जैसे तीन स्मॉल कैप है ऑलरेडी, मैं एक ऐड करने की सोच रहा हूँ आगे, बट अभी देखते हैं कि करूँगा कि नहीं करूँगा। बट स्मॉल कैप अच्छा फंड है, बस आप वही है कि लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करने वाली बात है। बाकी तो ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, फिलहाल क्या करना है फाइनल आप फिर भी आप अपने लेवल पे खुद डिसीजन लेना और खुद से रिस्पॉन्सिबल होके डिसीजन लेके खुद ही लेना आप जो भी लेंगे। इनका कमेंट है क्वांट स्मॉल कैप क्यों नहीं लिया आपने, कोटक से तो काफ़ी आगे आगे मेरे ख्याल से अच्छा का आगे का फंड है क्या? कोटक यार देखो मैं बोला ना, मैंने जब मैं देख रहा था तो कोटक मुझे थोड़ा बैंक वाले फंड है ना ये म्यूचुअल फंड, तो थोड़ा ज़्यादा मुझे सेफ लगता है। ये मेरा पर्सनल चॉइस है, ऐसा नहीं कि बाकी ख़राब है, बट ये मेरा प्रेफरेंस था। और एक्सिस जब मैं चूज़ कर रहा था स्मॉल कैप फंड तो मैं देख रहा था कौन सा फाइव स्टार है स्मॉल कैप फंड तो उसमें मुझे एक्सेस दिख रहा था वो टाइम पे फाइव स्टार था वो। तो वो लिया था, उसके बाद कोटक मुझे पसंद था कि चलो कोटक का मैंने देखा कि अगेन एक बैंक म्यूचुअल फंड है तो डाल देता हूँ। और फिर मुझे थर्ड डालना था मेरा, इसलिए मैंने डाला था निपॉन में, चूँकि मैं देख रहा था कौन सा टॉप परफॉर्मिंग है। तो वो टाइम पे एसबीआई और निपॉन थे, ठीक है तो मैंने निपॉन चूज़ कर लिया उसमें। यही रीज़न था, वो टाइम पे क्वांट भी आया था मेरे दिमाग में बट मैंने क्वांट को पता नहीं, मैं नहीं किया वो टाइम पे। अब यही होता ना कि पर्सनल पर्सनल चॉइस है। बाकी तो क्वांट भी अच्छा है और ये सब अच्छे ही हैं। इनका कमेंट है बियर मार्केट आएगा तो वीडियो बनाना <laughs> खुद बंद कर देगा। <laughs> अभी तक तो आया नहीं भाई, शुभ शुभ बोल। और देख, अभी तो नहीं निकालूँगा पैसा यार, इतना सोच मत। बस ये होप करो कि यार विश करना कि कोई मुसीबत ना आ जाए। मतलब मार्केट गिरने की वजह से तो निकालूँगा नहीं, पर्सनल लाइफ में कोई मुसीबत ना आ जाए वो बोल देना। आई विश कि जैसे uh, चल रहा है चीज़ें चलते रहे। बाकी तो अपना मार्केट गिरने की वजह से पैसा तो नहीं निकालूँगा, नीड का तुम बस ये विश करो मेरे लिए कि कोई आ, ऐसा कोई पर्सनल लाइफ में कोई प्रॉब्लम ना आ जाए, ठीक है। बट अगेन <laughs> बात तो सही बोल रहे हो कि वो बहुत लोग की हालत ख़राब हो जाती है। अभी लास्ट मंथ देखा है, बहुत लोगों ने देखा ना आउटफ्लो कैसे निकला है स्मॉल स्मॉल के म्यूचुअल फंड से। चलो गाइस, तो फिर ये वीडियो भी यहीं पे एंड करता हूँ। आपको कल बताऊंगा वीडियो पे कि अब ये portfolio पे क्या रिटर्न आया है या लॉस हो रहा है या जो भी है। तो गाइस देख लो, जो भी stock market का एक आइडिया लेना चाहते हो तो मैं इसीलिए मैं भी स्मॉल अमाउंट डाल के स्टार्ट कर रहा हूँ। तो अब मैं भी थोड़ा इसको एनालाइज करूंगा और वही चीज़ आपसे डेली शेयर भी करूंगा। तो जो stock market में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, एक बहुत अच्छा like you know daily updates और एक आइडिया रहेगा कि किस तरीके का वॉलेटिलिटी इसमें आता है, क्योंकि म्यूचुअल फंड का वॉलेटिलिटी और stock market का वॉलेटिलिटी बहुत डिफरेंस होता है। वो आपको जो भी रहेगा वो आपको दिख ही जाएगा अभी इसमें लॉन्ग टर्म पे एवरी डे। तो देखते हैं ये जर्नी कैसा होगा इसका। बाकी आप लोग गाइज ऐसे सपोर्ट दिखाओ इसमें भी, और आप लोग अपना तब तक ख्याल रखो, ध्यान रखो। Bye and take care.